Hello everyone, TikLES academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में SUPERPOSITION THEOREM ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका एटीन्थ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पढ़ेंगे। यहाँ पे एक सर्किट डायग्राम दिया है और इसके लिए क्वेश्चन में लिखा है find the voltage across branch A B using superposition theorem. देखो ये सर्किट में ये है ब्रांच ए बी, ये ब्रांच ए बी के अक्रॉस कितना वोल्टेज है वो हमें फाइंड आउट करना है बाय यूजिंग SUPERPOSITION THEOREM. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। अगर आपको ये ब्रांच ए बी के अक्रॉस वोल्टेज फाइंड आउट करना है तो जाहिर सी बात है वोल्टेज फाइंड आउट करने का फार्मूला होता है by using Ohm's law, V equal to I into R. देखो फार्मूला यहां पे आपको लिख के देते हैं। अगर आपको ए बी ब्रांच के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करना है तो हम उसको कहेंगे वी ए बी और ये फाइंड आउट करने के लिए ओम्स लॉ का फार्मूला यूज करेंगे, that is I A B into R. देखो ये हम इस तरह से यहां पे लिख लेंगे। हमें ए बी ब्रांच के अक्रॉस का अगर वोल्टेज फाइंड आउट करना है तो ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट इनटू ए बी ब्रांच का रेजिस्टेंस, ये फार्मूला हमें यूज करके ए बी ब्रांच के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करना है, that is V equal to I into R. ये ओम्स लॉ का हम यूज करेंगे। तो यहां पे देखो ये ए बी ब्रांच के अक्रॉस का रेजिस्टेंस क्या है, फोर ओहम। इसका मतलब हमें यहां पे पुट करने के लिए फोर ओहम पता है, लेकिन यहां पे पुट करने के लिए आई ए बी, इसका मतलब ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट हमें पता है क्या? नहीं। तो हमें सबसे पहले ये आई ए बी फाइंड आउट करना पड़ेगा। जब तक ये ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट हमें नहीं मिलता तब तक हम ये ए बी ब्रांच के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट कर नहीं सकते, ठीक है। तो ये ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करने के लिए अब हमें यहां SUPERPOSITION THEOREM का यूज करना है। ये आई ए बी हमें चाहिए, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। हमने उसको नाम दिए आई ए बी, नेमिंग कुछ भी दे सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये आई ए बी हमें अगर SUPERPOSITION THEOREM से फाइंड आउट करना है तो क्या कहता है SUPERPOSITION THEOREM का रूल? तो यहां पे सबसे पहले चेक करो कि टोटल कितने सोर्सेज दिए हैं। तो यहां पे दो सोर्सेस है, ये एक वोल्टेज सोर्स है और वो एक करंट सोर्स है, ठीक है। तो यहां पे अगर दो सोर्सेज दिए हैं तो हम इसको तीन स्टेप में सॉल्व करेंगे। SUPERPOSITION THEOREM का रूल ये है कि जितने भी सोर्सेज दिए हैं आपको क्या करना है, वन बाय वन एक एक सोर्स को कंसिडर करना है और जो भी आपको रिक्वायर्ड करंट है वो फाइंड आउट करना है। लेकिन जब आप कोई जब आप कोई सोर्स कंसिडर करते हैं तो दूसरे सोर्सेज को डीएक्टिवेट करना होता है। इसका मतलब यह है कि देखो यहां पे दो सोर्सेस हैं तो हम इसको तीन स्टेप में सॉल्व करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर वन में पहले ये सोर्स को कंसिडर करेंगे और उधर का सोर्स डीएक्टिवेट करेंगे और ये कंडीशन में ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करेंगे। ये स्टेप वन रहेगा। फिर स्टेप टू में क्या करेंगे, उधर का सोर्स कंसिडर करेंगे, ये सोर्स को डीएक्टिवेट करेंगे और फिर से ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करेंगे। ये स्टेप नंबर टू रहेगा।
और फिर स्टेप नंबर थ्री में ये दोनों स्टेप्स का करंट का सम करेंगे तो हमें final current flowing through branch A B मिल जाएगा। It means हमें आई ए बी मिल जाएगा। और एक बार यहाँ पे आई ए बी मिल गया तो वो हम यहाँ पे पुट करेंगे, ये आर ए बी पुट करेंगे तो वी ए बी मिल जाएगा और प्रॉब्लम वहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। समझ गए? तो चलो यहाँ पे अब सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो हमें इसको स्टेप वाइज सॉल्व करना है। तो step number one, step number one consider voltage source. लेकिन जब आप वोल्टेज सोर्स को, ये वोल्टेज सोर्स को जब आप कंसिडर कर रहे हैं तो उधर का सोर्स हमें डीएक्टिवेट करना है। तो उधर का सोर्स यहाँ पे कौन सा है, तो ये है करंट सोर्स। तो रूल क्या है? रूल ये है कि जब कभी भी आप करंट सोर्स को डीएक्टिवेट करते हैं तो उसको रिप्लेस करना पड़ता है बाय ओपन सर्किट। तो इसका मतलब वो करंट सोर्स को डीएक्टिवेट करेंगे, इसका मतलब हम उसको रिमूव करेंगे और उसको रिप्लेस करेंगे बाय ओपन सर्किट। ऐसे में हमें यहाँ पे एक न्यू सर्किट भी यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेंगे। तो ये देखिए हमने लिखा है step number one, consider 20 volt voltage source. तो ये हम वोल्टेज सोर्स कंसिडर कर रहे हैं। ऐसे में हमने जैसा कहा था यहाँ पे एक न्यू सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना है। तो ये देखो सर्किट डायग्राम आपके सामने है जिसमें हमने वोल्टेज सोर्स को लिया है फाइव ओहम और ये फोर ओहम एज it is है। और ये जो करंट सोर्स यहाँ पे था जिसको हमने कहा था कि उसको डीएक्टिवेट करना है और उसको रिप्लेस करना है बाय ओपन सर्किट। तो ये देखो यहाँ पे हमने करंट सोर्स को यहाँ से रिमूव किया है और ये ब्रांचेस को हमने ओपन किया है, तो इसको कहते हैं ओपन सर्किट। तो हम यहां पे लिख लेंगे कि ये ओपन सर्किट है, इसको कहते हैं ओपन सर्किट। और ओपन ब्रांचेस में कभी भी करंट फ्लो नहीं होता, ओपन ब्रांचेस में करंट फ्लो नहीं होता। अगर ये ओपन हो गया इसका मतलब ये है कि यहां से यहां तक कोई भी करंट यहां पे फ्लो नहीं हो रहा है। और अब ये कंडीशन में हमें क्या करना है, ब्रांच ए बी में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना है। यहां पे है ए और यहां पे है बी। हमें ये स्टेप नंबर वन में ये ए बी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट यहां पे फाइंड आउट करना है। और अभी अभी जो हमने कहा था कि ओपन ब्रांचेस में करंट फ्लो नहीं होता, तो ऐसे में ओपन ब्रांचेस को वहां से रिमूव कर दो। ओपन ब्रांचेस का यहां कोई काम नहीं है। इसका मतलब यह है कि ये जो ब्रांचेस है ये यहां से निकाल दो। अभी सिर्फ हमने यहां पे आपको शो किया है, लेकिन एग्जाम में ड्रॉ करते समय आपको सिर्फ इतना ड्रॉ करना है, आपको ये ब्रांचेस शो करने की जरूरत नहीं है। देखो ये हम अभी यहां से रिमूव कर लेंगे। देखो यहां से हमने ये रिमूव कर लिए क्योंकि हमें पता है कि ओपन ब्रांचेस में करंट फ्लो नहीं हो रहा है, तो उसको शो करने की जरूरत नहीं है। आपने अगर सिर्फ इतना डायग्राम ड्रॉ किए तो भी ये बिल्कुल करेक्ट है, इधर कुछ भी शो करने की जरूरत नहीं है। तो अभी सिर्फ ये एक ही सिंगल लूप है। देखो ये एक सिंगल लूप है और ये लूप में फ्लो होने वाला करंट जो रहेगा वही करंट ए बी ब्रांच में से फ्लो होगा। तो देखो ये अगर लूप है तो हम क्या करेंगे, ये लूप में करंट फ्लो शो करेंगे। देखो इस तरह से यहां पे करंट फ्लो होगा। देखो इस तरह से ये करंट जो है ये लूप में फ्लो होगा। ये करंट को हम नाम देंगे I one, ठीक है, इसको हमने नाम दे दिए I one. देखो ये यहां से फ्लो होगा I one, यहां से स्टार्ट होगा, यहां से फ्लो होगा। देखो ये इस तरह से फ्लो हो रहा है, ये देखिए ऐसा ये करंट फ्लो हो रहा है I one.
ठीक है, और यही I one हमें अभी फाइंड आउट करना है। तो चलो ये फाइंड आउट करेंगे। अब ये फाइंड आउट करने के लिए यहाँ पे सीधा सीधा ओम्स लॉ अप्लाई करो तो आराम से ये सॉल्व हो जाएगा, या फिर बोलो कि KVL अप्लाई करो, आराम से ये सॉल्व हो जाएगा। तो अगर ये लूप की अगर बात करें तो ये लूप में टोटल वोल्टेज है 20 वोल्ट और ये लूप में टोटल रेजिस्टेंस क्या है तो ये 5 ओहम और ये 4 ओहम दोनों सीरीज में है तो ये हो जाएगा 9 ओहम। तो ऐसे में हम यहाँ पे लिख लेंगे total, uh, current flowing through the loop that is I one is the total voltage by total resistance that is 5 plus 4 that is 20 by 9। तो हम यहाँ लिख लेंगे 20 बाई 9, तो I one हमें यहाँ पे मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा that is 2.222 ampere. तो finally current flowing through the branch A B ये हमें यहाँ पे मिल गया, ये है 2.222 एम्पियर। ये हमने स्टेप 1 यहाँ पे कंप्लीट कर लिए। और जब ये करंट I one branch A B में से फ्लो हो रहा है तब उसका ढ-, आ, आ, उसका डायरेक्शन देखो ऐसा डाउनवर्ड है, तो डायरेक्शन जो है इसके साइड में हमें यहाँ पे शो करना है। डायरेक्शन का यूज यहाँ पे ये रहेगा कि at the last step number 3 में जब हमें समेशन करना है तो समेशन के टाइम अगर आपके पास, अ, डायरेक्शन हो तो आप आराम से समेशन, अ, कर पाओगे, इसलिए यहाँ पे डायरेक्शन भी शो किया करो। ठीक है, ये I one जब ए बी ब्रांच में से फ्लो हो रहा है तब उसका डायरेक्शन डाउनवर्ड है, इसलिए हमने वो डाउनवर्ड शो किया है। स्टेप नंबर 1 यहाँ पे कंप्लीट हो गया। हमने 20 वोल्ट वोल्टेज सोर्स की वजह से ए बी ब्रांच में से कितना करंट फ्लो हो रहा है वो फाइंड आउट कर लिए। और अब स्टेप नंबर 2, स्टेप नंबर 2 में क्या करना है, वो जो करंट सोर्स है 8 एम्पियर वो हमें कंसिडर करना है और ये सोर्स को डीएक्टिवेट करना है। फिर से एक न्यू सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। और, अ, अ, रूल ये है कि जब आप ये वोल्टेज सोर्स को डीएक्टिवेट करेंगे तो वोल्टेज सोर्स को रिप्लेस करना पड़ता है बाय शॉर्ट सर्किट। तो चलो यहाँ पे हम लिख लेंगे स्टेप नंबर 2। तो ये देखिए हमने लिखा है step number 2, consider 8 ampere current source. ऐसे में जैसा हमने कहा था एक न्यू सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना है, तो ये देखो एक न्यू सर्किट हमने बना लिए हैं जिसमें हमने करंट सोर्स को लिया है और वोल्टेज सोर्स जहां पे था उसको हमने रिप्लेस किया है बाय शॉर्ट सर्किट। ठीक है, तो ये हो गया शॉर्ट सर्किट। देखो ये है यहाँ पे शॉर्ट सर्किट। ठीक है, ऐसे में ये उसके जो, अ, जहां पे वोल्टेज सोर्स होता है उसके दोनों एंड्स को सीधा-सीधा ज्वाइन करना होता है, तो वो हो जाता है शॉर्ट सर्किट। और अब यहाँ पे ये कंडीशन में हमें ब्रांच ए बी में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे है ब्रांच ए बी। ठीक है, और अब सबसे पहले ये पता करो कि ये सर्किट में टोटल करंट, अ, यहाँ पे कितना फ्लो हो रहा है। तो ये सर्किट में यहाँ पे लगा है करंट सोर्स, तो करंट सोर्स में यहाँ पे टोटल करंट, अ, कितना फ्लो हो रहा है ये ऑलरेडी दिया होता है। तो यहाँ पे 8 एम्पियर दिया है, इसका मतलब ये सर्किट में टोटल करंट 8 एम्पियर इतना फ्लो हो रहा है। अब ये करंट का डायरेक्शन क्या है वो चेक करो। तो यहाँ पे हम, अ, अ, पहले मेंशन कर लेते हैं टोटल करंट I T जो है वो है 8 एम्पियर। ठीक है, टोटल करंट यहाँ पे 8 एम्पियर फ्लो हो रहा है और अब बस इसको फ्लो करा के इसको डिवाइड कराओ तो देखो क्या होता है। देखो ये जो करंट 8 एम्पियर है वो उसका डायरेक्शन जो दिया है इसके अकॉर्डिंग ये करंट यहां से फ्लो होगा। देखो इस तरह से फ्लो हो रहा है, ये देखो ये फ्लो हो रहा है IT, ये IT flow हो रहा है, ठीक है। अब ये फ्लो होके यहां पे जाएगा नोड ए पे और यहां पे डिवाइड हो जाएगा, कुछ इधर जाएगा कुछ इधर जाएगा। इसको नाम दे दो, हम इसको नाम देंगे that is I to, क्योंकि I one यहां पे ऑलरेडी हो गया था इसलिए हमने उसको नाम दे दिया आई टू। और जो इधर गया इसको नाम दे दो I three. हमें I three नहीं फाइंड आउट करना है, हमें आई टू फाइंड आउट करना है, क्योंकि ये जो आई टू है ये ब्रांच ए बी में से फ्लो हो रहा है, तो हमें ये आई टू फाइंड आउट करना है। तो ये आई टू फाइंड आउट करने के लिए अब हम यहाँ पे Current division rule का यूज करेंगे। Current division rule का यूज इसलिए करेंगे क्योंकि करंट यहाँ पे डिवाइड हुआ। देखो जो नोड ए है यहाँ पे जो आ, करंट है ये दो पार्ट में डिवाइड हुआ, करंट डिवाइड हुआ इसलिए Current division rule का यूज करना है। यहां पे कहीं पे भी हमने Current division rule का यूज किए क्या? नहीं, वो इसलिए क्योंकि यहां पे एक सिंगल लूप था, जो करंट यहां से फ्लो हो रहा था वो पूरे लूप में सिंगल, अ, अ, करंट फ्लो हो रहा था, कहीं पे भी करंट डिवाइड नहीं हो रहा था, इसलिए हमने यहां पे कहीं पे भी Current division rule का यूज नहीं किए। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है, जो टोटल करंट है वो ये नोड पे दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, I three I to ऐसे दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है। अगर आपको आई टू I three में से कुछ भी फाइंड आउट करना है, चाहे आपको आई टू फाइंड आउट करना हो या आपको I three find out करना हो, तो आपको Current division rule use करना ही पड़ेगा, उसके बिना आई टू या I three नहीं मिलेगा। ठीक है, तो चलो हम यहां पे लिख लेंगे by current division rule, by C D R, यानी बाय, uh, Current division rule. हमने फिलहाल शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, एग्जाम में लिखते समय आपको पूरा स्पेलिंग में लिख लेना है। So by current division rule हम यहां पे आई टू फाइंड आउट करेंगे। सो आई टू इक्वल टू, अब Current division rule का यूज कैसे करते हैं देखो, इसके पहले ऑलरेडी हमने Current division rule कैसे यूज करना उसके ऊपर नंबर ऑफ वीडियोस बनाए थे, वो वीडियोस आप देख सकते हैं। तो Current division rule, अ, यूज करते समय सबसे इंपॉर्टेंट होता है total current and opposite branch. तो चलो यहां पे हम देखते हैं कि वो क्या है। सो, जो हमें Current division rule से करंट फाइंड आउट करना है उसका नाम है आई टू। तो सबसे पहले यहां पे लिखो टोटल करंट, ठीक है, यहां लिखना है टोटल करंट। इसके बाद आपको यहां लिखना है रेजिस्टेंस ऑफ अपोजिट ब्रांच। देखो आर अपोजिट, यहां पे हम लिख लेंगे आर अपोजिट यानी रेजिस्टेंस ऑफ अपोजिट ब्रांच। ये आपको ऊपर भी लिख लेना है और नीचे भी लिख लेना है, आर अपोजिट यानी, अ, अ, रेजिस्टेंस ऑफ अपोजिट ब्रांच, ठीक है। और इसके बाद इसका प्लस करना है रेजिस्टेंस ऑफ करंट ब्रांच। देखो ये हमने क्या लिखा है, आर करंट यानी रेजिस्टेंस ऑफ करंट ब्रांच। सबसे पहले लिखना है टोटल करंट, उसके बाद रेजिस्टेंस ऑफ अपोजिट ब्रांच ऊपर भी नीचे भी, plus resistance of current branch. तो चलो सभी का वैल्यू हम यहां पुट कर लेंगे। सो टोटल, अ, करंट क्या है, टोटल करंट है 8 ampere into resistance of opposite branch क्या होगा, तो देखो अपोजिट ब्रांच पहचानते आना चाहिए, अपोजिट ब्रांच पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पे कितने ब्रांचेस है, यहां पे टोटल 3 ब्रांचेस है। पहला ब्रांच वो है जिसमें करंट सोर्स है, दूसरा ब्रांच वो है जिसमें से आप करंट फाइंड आउट कर रहे हैं, और तीसरा ब्रांच वो है जिसमें से आप करंट फाइंड आउट नहीं कर रहे। आप I three find out कर रहे हैं क्या? नहीं, आप I three find out नहीं कर रहे। तो जो करंट आप फाइंड आउट नहीं कर रहे वही जो ब्रांच है वही है अपोजिट ब्रांच। I two I three में से आप आई टू फाइंड आउट कर रहे हैं, I three find out कर रहे हैं क्या? नहीं। तो I three वाला जो ब्रांच है वही है अपोजिट ब्रांच। तो ये ब्रांच में क्या रे, रेजिस्टेंस है वो चेक करो। तो ये ब्रांच में लगा है फाइव ओहम, एक ही सिंगल रेजिस्टेंस है, तो वो हो जाएगा अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस। तो हम लिख लेंगे five ohm resistance of opposite branch, ऊपर भी नीचे भी, प्लस अब लिखना है रेजिस्टेंस ऑफ करंट ब्रांच, यानी करंट आप जो ब्रांच से फाइंड आउट कर रहे हैं वो ब्रांच का रेजिस्टेंस। तो करंट आप ये ब्रांच से फाइंड आउट कर रहे हैं, ये ब्रांच का रेजिस्टेंस है फोर ओहम, तो यहां लिख लेंगे फोर ओहम। तो इस तरह से हमने ये यहाँ पे तैयार कर लिया है, ठीक है। आ, ये टोटल करंट, ये अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस, ये भी अपोजिट ब्रांच का रेजिस्टेंस, ये करंट ब्रांच का रेजिस्टेंस। बस इसको ये हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे एट फाइव ये फोर्टी, तो फोर्टी डिवाइडेड बाय ये नाइन, तो ये हमें मिल गया फोर पॉइंट फोर फोर फोर। तो हम ये लिख लेंगे four point four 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 ampere. तो ये हमें मिल गया आई टू। इसका मतलब ब्रांच ए बी में से फ्लो होने वाला करंट, ये स्टेप नंबर टू में हमने फाइंड आउट कर लिए। ब्रांच ए बी में से फ्लो होने वाला करंट का नाम है आई टू, four point four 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 ampere, और इसका डायरेक्शन है जब वो ब्रांच ए बी में से फ्लो हो रहा है डाउनवर्ड। तो फाइनली हमने स्टेप वन स्टेप टू दोनों स्टेप्स यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। जैसा हमने कहा था कि इसको आपको तीन स्टेप में सॉल्व करना था। स्टेप वन में ये सोर्स की वजह से एबी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना था, तो ये हमने फाइंड आउट किए। स्टेप टू में ये सोर्स की वजह से एबी ब्रांच में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना था, तो वो भी हमने फाइंड आउट कर लिए। दोनों करंट का डायरेक्शन डाउनवर्ड है और अब हमें क्या करना है, स्टेप थ्री में ये दोनों करंट्स का समेशन करना है, तो हमें final current flowing through branch AB मिल जाएगा और उसी का यूज करके हम ये फार्मूले से हम आसानी से यहाँ पे V A B find out कर लेंगे। तो चलो हम उधर सॉल्व करेंगे। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे स्टेप नंबर थ्री, ये लास्ट स्टेप रहेगा आप स्टेप नंबर थ्री। सो इसमें हमें आ, क्या फाइंड आउट करना है, आई ए बी फाइंड आउट करना है, यानी final current flowing through branch A B, और दोनों करंट का हमें समेशन करना है। बस दोनों का डायरेक्शन चेक करो, अगर दोनों का डायरेक्शन सेम है तो आप सीधा सीधा उसका एडिशन करो, और अगर डायरेक्शन अपोजिट है तो जो बड़ा वैल्यू है उसमें से छोटा वैल्यू सब्सट्रैक्ट करो, ठीक है। तो चेक करो दोनों का डायरेक्शन सेम है क्या, बिल्कुल दोनों का डायरेक्शन सेम है, इसका मतलब हमें यहाँ पे डायरेक्टली समेशन करना है। तो स्टेप वन का करंट I one और स्टेप टू का करंट यहाँ पे यहाँ पे क्या दिए थे, आई टू, उसका नाम दिए थे। देखो I one plus I two हमें करना है, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे that is 2.222 plus 4.444, तो ये हो गया 6.666 एम्पियर। तो ये है final current flowing through branch A B due to both sources. दोनों सोर्सेस के वजह से ब्रांच ए बी में से फ्लो होने वाला करंट ये है और इसका डायरेक्शन भी डाउनवर्ड होगा क्योंकि इसके पहले के दोनों करंट्स का डायरेक्शन डाउनवर्ड है, तो ये भी करंट का डायरेक्शन डाउनवर्ड। और अब इसी का यूज करके हमें ए बी ब्रांच के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करना है। So therefore V A B that is A B branch के अक्रॉस का वोल्टेज जो हमने फार्मूला स्टार्टिंग में लिख के दिए थे I A B into R A B, तो हम यहाँ पे वैल्यूज पुटअप कर लेंगे 6.666 इंटू आर ए बी यानी ब्रांच ए बी के अक्रॉस का आर, तो वो है 4, और इसको दोनों को मल्टीप्लाई करो तो ये हमने यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे, इसका आंसर आएगा 26.664 वोल्ट। तो ये हमने V A B find out कर लिए, यानी ए बी ब्रांच के अक्रॉस का वोल्टेज क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था ये वो हमने फाइंड आउट कर लिए बाय यूजिंग SUPERPOSITION THEOREM, और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी PRACTICE BOOK में जरूर सॉल्व करके देखना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, इसके पहले एग्जाम में भी आ चुका है। तो ये था SUPERPOSITION THEOREM, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर 18। इसके पहले जो हमने इसके 17 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.